प्रदेश में पहले चरण का जो मद्दान है वो तेरा लोकस्वा सीटों के लिए अस्वक्त चल रहा है कुल 115 अमिदवार जो हैं वो मैदान में है पहले चरण में 2,57,50,378 मद्दाता है जबकि 1,32,81,510 पुरूश 1,24,68,726 महिला जबकि लगभग 6,60,9 मद्दाता पहली बार अपने मताधिकार का प्रयोग भी यहां पर कर रहे है राज्य में कुल 51,965 मद्दान के अंदर बनाए गये हैं जबकि प्रत्रम चरण की बात करें तो 28,182 मद्दान के अंदरों पर मद्दान इस वक्त चल रहा है और आपको ये भी जड़ा बता दें कि वो कौन-कौन से संसिदी सीट है वारा कोटा जालावार बारा मैं इस वक्त जो वोटी है वो चल रही है तो चल लिए अजमेर की आपर बात कर लेता है अजमेर से हमारे संवादाता नितिन मेरा इस वक्त फोन-लाइन पर जू चुके है नितिन बात करें अजमेर की अजमेर की सीट भी काफी महत्मूर है और यहाँ पर जो मुकाबला है काफी हाई प्रोफाइल है इस वक्त अगर बात करें तो फिलाल लोगों में जो उसा है वो किस तरीके का निजर आ रहा है बल्कुल और नितिन अगर बात करें तो क्या मदान जो इस वक्त चल रहा है कहीं कुछ हिंसा की घटना या एवियम में खराबी की कुछ खबर भी सामने निकल कर आ रही है तुछ एम मंसी में आई एस सामने जिसे दब वोटिस्ट वाला समय से ही पुद्व पदर देरी से चलू बजी है इस चली तमाम जानकारी के लिए शुकरिया आपका तो एजमेर की सीट है और यहाँ पर जो मकाबला है वो रीजू जुन जुन वाला जो की कॉंग्रेस से है और जब की बीजेपी से भागीरज चोधरी है यह हाई प्रोफाइल जो सीट है वो मानी जा रही है कड़ा मुकाबला यहाँ पर देखने को भी मिल रहा है और सबसे खास बात लोगों में उत्सा है मदान को लेकर आला कि गर्मी जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है लेकिन उसके बावचुद भी लोग अपने घरों से बहार निकल रहे हैं और मतादिकार का र्योग वो कर रहे है तो रिजु जुन जुन वाला जो कि एक युवा चेहरा है कॉंग्रेस की तरफ से जबकि भागेरे चोदरी जब काफी अनुभों है बीजेपी से और हमने ये भी देखा है कि काफी जो कश्मकरश है काफी जो काफी की टकरशी से कहा जा रहा है वो यहां पर है झाल झाल